नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vedang Classes के यूट्यूब चैनल पर। जो 25 अक्टूबर को आपको टेस्ट दिया गया था उस टेस्ट का आज हम सॉल्यूशन कर रहे हैं और वो टेस्ट अब निष्क्रिय हो जाएगा, उसका लिंक तो जिन लोगों ने नहीं दिया है वो अब नेक्स्ट संडे जो टेस्ट होगा उसको दीजिएगा। चलिए जो तो हम इसे स्टार्ट करते हैं। जिस तरह से आपने टेस्ट दिया है उसी तरह से मैं इस टेस्ट को दूंगा, उसी तरह से इसे मैं आंसर करूंगा और लास्ट में हम देखेंगे, सबमिट करके देंगे, हम सबमिट करके देखेंगे कि क्या हमने जब सबमिट किया तो हमारे सभी क्वेश्चंस सही हुए या नहीं हुए और आपके कितने हुए ये भी आप चेक कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे और अपना नाम यहाँ पर फीड करना है अपने को, Vedang Classes, ठीक है। स्टार्ट क्विज किया हमने। क्विज करने के बाद इस तरह से नाम देना था केवल आपको, और जैसे ही ओके करते आप तो क्विज ओपन हो गई है। टाइमिंग का मैंने इसमें कोई सेटअप नहीं रखा था, यानी विदाउट टाइमिंग ऐसे कितना भी समय लिया जा सकता था। एक्स वाई थ्योरी सिद्धांत किसके, इसका संबंध किससे है, तो हम अभिप्रेरणा टॉपिक पढ़ पढ़ रहे थे, उसी में इसका आपको बताना था कि एक्स वाई थ्योरी सिद्धांत दिया गया है जो कि अभिप्रेरणा का इसका सीधा संबंध दिया गया है। एक्स का मतलब नकारात्मक है, निराशावादी अभिप्रेरणा है, और वाई का मतलब आशावादी, यानी उल्टा चल रहा है, पहले निराशावादी फिर आशावादी। तो एक्स वाई थ्योरी इस तरह से चल रही है। दूसरा क्वेश्चन है नंबर सेकंड, मैकडूगल ने कितनी मूल प्रवृत्तियां बताई है? तो मैकडूगल ने चौदह मूल प्रवृत्तियां बताई है। आसान क्वेश्चन था। मैक्स ग्रेगर अनुसार आशावादी का संबंध है, यानी कि जो एक्स वाई सिद्धांत है वो मैक्स ग्रेगर के द्वारा दिया गया है, और आशावादी का मतलब बाद में, यानी वाई का मतलब होता है आशावादी और एक्स का मतलब होता है निराशावादी, ठीक है। अगला प्रश्न है, अभिप्रेरणा का संज्ञानात्मक सिद्धांत दिया गया है। संज्ञानात्मक सिद्धांत अभिप्रेरणा का आपको बताना है, जिसका इसमें सही आंसर है न्यूकोन के द्वारा, ठीक है। और यहाँ अगर दूसरा प्रश्न पूछ लिया जाए कि अधिगम का संज्ञानात्मक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया, तो आप फिर आप जीन पियाजे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, और मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत सिगमंड फ्रायड के द्वारा दिया गया है, तो न्यूकोन इसमें करेक्ट आंसर है, अभिप्रेरणा का संज्ञानात्मक सिद्धांत। हालांकि ये प्रश्न आप याद भी नहीं रखेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि मोटे मोटे जो चार पांच सिद्धांत है, जैसे जीन पियाजे का, सिगमंड फ्रायड का, थॉर्नडाइक का, मैस्लो का, हल का, स्किनर का सिद्धांत है, ठीक है। और मैक्सलीलैंड जो उपलब्धि अभिप्रेरणा है उनके बारे में, बस ये मोटे मोटे आप ये याद रखें, उससे काफ़ी काम हो जाएगा। फ्रायड ने जीवन मूल प्रवृत्ति का नाम दिया है। देखो जीवन मूल प्रवृत्ति, इरोज एक फिल्म बनती है, इरोज इंटरनेशनल, तो वो जीवन मूल प्रवृत्ति और थेनाटोस मृत्यु मूल प्रवृत्ति कहलाती है। एक्स का मतलब होता है निराशावादी, वाई का मतलब होता है आशावादी। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा आपका? एरोज, ठीक है।
अगला प्रश्न है, प्रेरणा प्रबलन हास सिद्धांत, यानी प्रेरणा दी जाती है, जितने ज्यादा अच्छे से प्रेरणा दोगी, जितने ज्यादा से आप चालक दोगे उतना अच्छा काम होगा, जितना कम चालक दोगे उतना कम काम होगा, कम, कम अभिप्रेरणा मिलेगी। तो हल के द्वारा यह सिद्धांत दिया गया है। अगला अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण है? आंतरिक अभिप्रेरणा जब मिलती है, प्रशंसा बाहर से मिलती है, उपलब्धि की आवश्यकता आपको अंदर से मिलती है क्या, या आपको उपलब्धि बाहर से चाहिए होती है? ठीक है, आपको आकांक्षा, आकांक्षा आपका स्तर कैसा है, आप आकांक्षा जो है वो बाहरी है, ठीक है, तो यहाँ इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या होगा? इनमें से कोई भी आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है, ये सभी बाह्य है। आपको प्रशंसा, उपलब्धि, निंदा, दंड, ये सब बाहरी होती है, ठीक है। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतें, कौशल, मूल्य क्या स्थापित करते हैं? आदतें, कौशल, मूल्य तथा अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं। आदत भी विकसित करते हैं, कौशल भी विकसित करते हैं और मूल्य, मूल्य मतलब नैतिकता, ईमानदारी इत्यादि, और अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज का जिम्मेदार एवं क्रियाशील सदस्य बनाती है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहा जाता है समाजीकरण। वो वैल्यूएशन कहाँ जा रहा है, वो काम कहाँ आएगा? समाज के प्रति जिम्मेदार बनेगा तो समाजवादी होगा। समावेशन नहीं है, मुख्यधारा से जुड़ना, विभेदीकरण नहीं है, सीधा सीधा आंसर है समाजीकरण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोत्तम उदाहरण है कि प्रेरणा क्या है? ऋतु आगामी स्कूल वर्ष के बारे में भावुक है और अच्छा करना चाहती है, क्या ये आ, सर्वोत्तम उदाहरण है? अभिप्रेरणा का मतलब सबसे अच्छी अभिप्रेरणा है। दूसरा है, मनीष गणित में अच्छा करने के लिए उच्च लक्ष्य निर्धारित कर रहा है स्वयं खुद और प्रयास के साथ बना हुआ है और उच्च अंक प्राप्त भी करता है। इसका मतलब यही एक सबसे अच्छी अभिप्रेरणा है। और अभिप्रेरणा का मतलब ही क्या है? जो लक्ष्य निर्धारित होते हैं, प्रयास बना रहता है और, और लक्ष्य की तरफ बढ़ते हैं, यानी निरंतर। एक तो होता है अभी लक्ष्य को लक्ष्य की तरफ बढ़ना और बढ़ते हुए निरंतर प्रयास करते रहना और बने रहना, उसे कंट्रोल करना, नियमित होते हुए कंट्रोल करना, यही सबसे अच्छी अभिप्रेरणा होती है। गणेश कार्य पूरा करना चाहता है पर अपना ध्यान केंद्रित निर्देशित करने में अच्छा है, तो ये अभिप्रेरणा नहीं है क्योंकि यहाँ कोई कार्य करना चाहता है, कर नहीं रहा है। ममता कड़ी मेहनत करती है और उसके शैक्षिक कार्य के बारे में सकारात्मक भावनाओं का अनुभव करती है, तो काम नहीं कर रही है, केवल भावनाओं का अनुभव कर रही है, तो सबसे अच्छी अभिप्रेरणा कहाँ मिलेगी आपको? सर्वोत्तम उदाहरण है यह कि अच्छा करने के लिए उच्च लक्ष्य निर्धारित किए, उनके लिए प्रयास किया और प्राप्त भी किया। प्रश्न नंबर 10 है, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के प्रबंधन और संगठन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त मार्गदर्शक सिद्धांत है? यदि आप पाठ्य सहगामी क्रियाओं का प्रबंधन करना चाहते हैं, मान लीजिए आप बच्चों को एसयूपीडब्ल्यू कार्यक्रम में उनको संगठित और प्रबंधित रखना चाहते हैं, तो आपको सबसे अच्छा क्या करना पड़ेगा? कुछ चीजों का चयन करना, उन लक्ष्यों का चयन करना और पाठ्य सहगामी क्रियाओं का चयन करना, और अभिप्रेरणा साथ में होनी चाहिए और नियम भी बनेंगे क्या, ये पहला ऑप्शन है। दूसरा है, पहले अभिप्रेरणा दोगे, अति महत्व दोगे उन चीजों को और हस्तक्षेप करोगे क्या? तीसरा ऑप्शन है अभिप्रेरणा देंगे, हस्तक्षेप करेंगे और चयन। तो हस्तक्षेप करना तो बेकार है और अति महत्व देना भी बेकार है। अति महत्व किसी का नहीं होगा, यहाँ अति महत्व देंगे आप, ये जरूरी नहीं है। तो फिर आपको क्या अच्छा लगा कि आप पहले चयन करेंगे किसी पाठ्य सामग्री का, पाठ्य सहगामी क्रिया का, उसके बाद आप उसे बालक को अभिप्रेरित करेंगे कि आपको ये काम करना है, उसके बाद उसमें कुछ नियम भी बनाएंगे ताकि बालक उन पर चल सके। ठीक है, तो चयन, अभिप्रेरणा और नियम संहिता, ये पाठ्य सहगामी क्रियाओं के लिए सबसे जरूरी है प्रबंधित करने के लिए। अगर नियम नहीं होंगे तो बालक सही दिशा में काम नहीं कर पाएंगे, या फिर आप बताएंगे जो किस अनुसार उन्हें काम करना है वो समझ नहीं पाएंगे। तो चयन भी जरूरी है और अभिप्रेरणा भी जरूरी है और साथ में नियम संहिता भी जरूरी है। अगला प्रश्न है, अभिप्रेरणा एक वह प्रक्रिया है नहीं है, वह प्रक्रिया नहीं है, अभिप्रेरणा एक वह प्रक्रिया नहीं है जो व्यवहार को अर्जित करती है और उसे बनाए रखती है, ये तो है, ठीक है। व्यवहार को निर्देशित करती है और नियमित भी करती है, ये भी है। व्यवहार को प्रत्यक्ष अवलोकनीय बनाती है, कोई देखने के लिए व्यवहार को देखना नहीं होता है अभिप्रेरणा में। व्यवहार को चयनित करती है और लक्ष्य की तरफ बढ़ाती है, तो बिल्कुल सही, इसमें तीन तो सही है, लेकिन ये नहीं है, प्रत्यक्ष को अवलोकनीय नहीं बनाती है। तो क्या क्या करती है? व्यवहार को अर्जित करना, व्यवहार को बनाना, व्यवहार को निर्देशित करना, व्यवहार को नियमित बनाए रखना और लक्ष्य की तरफ भेजना और व्यवहार का चयन भी करना, ये सारे काम अभिप्रेरणा करती है। अभिप्रेरणा का परिणाम है क्या है? लक्ष्य केंद्रित व्यवहार, अनिर्देशित व्यवहार, उत्तेजनापूर्ण व्यवहार या समस्यात्मक समाधान अभिवृत्ति। तो जब अभिप्रेरणा होती है तो वहां पर बालक जो होता है ना वो लक्ष्य केंद्रित व्यवहार करता है, उसकी तरफ कोई लक्ष्य होता है, उसकी तरफ वो बढ़ता है, काम करता है, निरंतर नियंत्रित कंट्रोल करते हुए, चयन करते हुए लक्ष्य की तरफ बढ़ता रहता है। अगला प्रश्न है, सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। यदि आप बेहतर अच्छी अभिप्रेरणा देना चाहते हैं तो इसके लिए क्या है? स्वस्थ, ध्यान, प्रसन्न, शीघ्र। तो यदि सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है तो इससे बालक क्या होंगे? स्वस्थ रहेंगे, ध्यान करेंगे, प्रसन्न रहेंगे या शीघ्र सीखेंगे। तो बालक क्या करेंगे? सशक्त अभिप्रेरणा से अच्छे से सीखेंगे, जल्दी सीखेंगे। ठीक है, वह संवेग जो सामान्यतः दुख देता है वो क्या है? जो दुख देगा ना वो आत्माभिमान होगा। जो वह संवेग जो सामान्यतः दुख देगा, करुणा दुख नहीं देती है, एकाकीपन दुख नहीं देगा, भूख दुख नहीं देगी क्योंकि भूख से तो भोजनान्वेषण होगा। लेकिन आत्माभिमान क्या करेगा? आत्माभिमान गौरव का प्रतीक है, तो एक तरह से सामान्यतः दुख देता है आत्माभिमान। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रेरणा की विधि है? तो रुचि उत्पन्न करके भी आप क्या प्रेरणा दे सकते हैं और प्रशंसा करके भी प्रेरणा दी जाती है, प्रतियोगिता में भावना उत्पन्न करके भी हम प्रेरणा देते हैं, तो तीनों ही सही है, उपर्युक्त सभी इसमें करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अभिप्रेरणा सामान्य क्रियाकलापों का प्रभाव है जो प्राणी के व्यवहार को इंगित और निर्देशित करता है। यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? तो यह परिभाषा जॉनसन के द्वारा दी गई है कि अभिप्रेरणा क्या है, सामान्य क्रियाकलाप है, सामान्य क्रियाकलापों का प्रभाव है जो प्राणी के व्यवहार को क्या क्या किया जा रहा है, इंगित मतलब चिन्हित किया जा रहा है और निर्देशित भी किया जा रहा है। ठीक है, तो चयन करना और निर्देशित करना दोनों हैं, तो जॉनसन ने इसकी परिभाषा दी है। छात्रों की निष्पत्ति निर्भर करती है, जब आपने छात्रों को पढ़ाया तो उनकी निष्पत्ति हुई, यानी वो सीखे उन्होंने और अनुभव किया और उनमें परिपक्वता आई, तो वो किस पर निर्भर करेगी? जाति पर, बुद्धि पर, अभिप्रेरणा पर, स्व प्रत्यय पर? बिल्कुल नहीं, जाति पर तो नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्व प्रत्यय पर, हाँ, उनका संप्रत्यय कैसा है, मतलब खुद के जानने समझने की शक्ति कैसी है, बुद्धि का भी प्रभाव पड़ेगा, उनकी अभिरुचि कैसी है और उनकी अभिप्रेरणा कितनी है, आपने जो दी है उन्हें उन्हें कितनी अभिप्रेरणा मिली है, तो ये सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे लगता है ऑप्शन होना चाहिए। आगे देखें, लिंग, जाति इत्यादि का कोई फर्क नहीं पड़ता और शारीरिक बनावट का भी कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, सीखने में मतलब परिमार्जन में, परिपक्वता में इन चीज़ों का फर्क नहीं पड़ेगा। निष्पत्ति परीक्षण जो होते हैं, जब हम एक्सपीरियंस मापते हैं किसी का, तो उसमें स्वप्रत्यय, उसमें खुद की समझ कितनी है, उसमें बुद्धि कितनी है, उसकी अभिरुचि, उसकी रुचि कितनी है और अभिप्रेरणा कितनी है, ये इन चीज़ों से निष्पत्ति पर फर्क पड़ता है। एक कथन है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अभिप्रेरणा आवश्यक है। दूसरा कथन है अभिप्रेरणा अभिप्राय को स्पष्ट करती है और लक्ष्य की ओर आकर्षित करती है। बिल्कुल सही है, अभिप्राय को स्पष्ट करने का मतलब चयन करती है, अभिप्राय को हमें बताती है कि इस तरफ आपको बढ़ना है, इसका मतलब दोनों ही कथन सही है। तो ए बी सही है, ए गलत है, ऐसा नहीं है, दोनों ही सही है। ठीक है, इसमें क्या आंसर होगा? दोनों ही सही है, ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कार्य बाह्य प्रेरक है? बाह्य मतलब चित्र बनाना, आप चित्र बनाते हैं अपने मन से, अपनी इच्छा से, ठीक है, तो अपनी इच्छा से आप चित्र बना रहे हैं, ये आप अपनी इच्छा से कर रहे हैं। गणित के प्रश्न भी आप अपनी इच्छा से हल कर रहे हैं, तो ये दोनों काम तो ऐसे हैं जो आंतरिक है। लेकिन जब दौड़ में भाग ली जाती है ना, तो समूह में भाग ली जाती है और कविता पाठ भी समूह में किया जाता है, इसीलिए ये बाहरी रूप से अभिप्रेरित कर रहा है, इसलिए इसमें आंसर होगा ऑप्शन सी।
ठीक है, चित्र बनाना, आप स्वयं चित्र बनाते हैं तो ये तो आंतरिक अभिप्रेरणा है, आंतरिक प्रेरक है। आप गणित के सवाल हल कर रहे हैं, किसी ने आपको मोटिवेट नहीं किया, आपको खुद कर रहे हैं। चित्र बना रहे हैं, किसी ने आपको मोटिवेट नहीं किया चित्र बनाने के लिए, लेकिन दौड़ में भाग लेने के लिए आपको सबके साथ में दौड़ना पड़ेगा और कविता पाठ भी आपको सबके साथ में करना पड़ेगा, यानी कि वहां पर आपको प्रतिस्पर्धा वाला आपको प्रेरक दिया जा रहा है। तो प्रतिस्पर्धा के लिए यहां पर सी ऑप्शन करेक्ट है। सीखने के लिए आकलन विशिष्ट होता है और अपने आप में की गई आकलन गतिविधि है, क्या ये सही है? अगला प्रश्न दे, अगला ऑप्शन देखते हैं। अभिप्रेरणा को बढ़ाता है। जब सीखने में हम बीच में आकलन करते रहते हैं, मध्य में थोड़ा थोड़ा आकलन करते रहते हैं, तो क्या ये अभिप्रेरणा को बढ़ाएगा? क्या हमें मोटिवेट करेगा? क्या प्रतिस्पर्धा लाएगा? अगला ऑप्शन है अगर अलग करने और रैंक देने के लिए बिल्कुल भी नहीं, ग्रेड को पूरी तरह से महत्व देने के लिए बिल्कुल भी नहीं। अब यहाँ ए और बी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, अब देखते हैं इन दोनों में से क्या होगा। विशिष्ट होता है, क्या सीखने के लिए आकलन विशिष्ट होगा? बिल्कुल भी नहीं, कोई विशेषता नहीं होती, आकलन विशेष नहीं है, अपने आप में की गई आकलन गतिविधि है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो यहाँ बी ऑप्शन सबसे अच्छा है, अभिप्रेरणा को बढ़ाता है। आकलन करने से क्या है, प्रतिस्पर्धा आती है बालक में और इससे अभिप्रेरणा को बढ़ावा मिलता है। इक्कीसवां प्रश्न है, एक अध्यापक को निम्न में से किस कथन से सहमत होना चाहिए? आंतरिक अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य संतोषजनक परिणाम का अनुभव करने के लिए कार्य करता है। दूसरा ऑप्शन है, बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कार्य करता है। तीसरा ऑप्शन है, बाह्य पुरस्कार से स्थायी व्यवहार परिवर्तन होता है, बिल्कुल नहीं। बाह्य पुरस्कार आंतरिक अभिप्रेरणा प्रदान करता है, बिल्कुल भी नहीं। अब यहाँ ए व बी में फिर कंफ्यूजन है, चलो देखते हैं। आंतरिक अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य बाहरी चीजों को प्राप्त करने के लिए, संतोष प्राप्त करने के लिए काम करें, बिल्कुल भी नहीं। आंतरिक अभिप्रेरणा तो वह स्वयं जब अपना मन करता है, उसका बाहरी संतोष नहीं, आंतरिक संतोष होना चाहिए। तो इसमें बी ऑप्शन सबसे अच्छा है। बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब बालक क्या करता है, अधिगम करता या बालक बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए काम करे। अगला है, किशोरावस्था में हड्डियों की अधिक वृद्धि होती है, केवल हाथ की, चेहरे की, चेहरे, भुजा, टांगों की हड्डियां या भुजाओं व टांगों की हड्डियां। तो किशोरावस्था में सबसे ज्यादा जो वृद्धि होती है भुजाओं की और टांगों की, यानी हाथ, भुजाएं और पैर सबसे ज्यादा बढ़ते हैं, चेहरे की नहीं बढ़ती है, चेहरे की नहीं, केवल हाथ की नहीं। तो यहाँ भुजा और टांग दोनों आपको उत्तर लगाना था। चलिए अगला प्रश्न है, अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार कहा है। तो अधिगम का आधार मतलब इसके बिना काम नहीं हो सकता, तो अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार सोरेनसन के द्वारा कहा गया है, ठीक है। और अभिप्रेरणा को अधिगम का सर्वश्रेष्ठ मार्ग सीखने के लिए सबसे अच्छा मार्ग कहा है स्किनर ने, यानी ये सर्वोत्तम मार्ग है, स्वर्ण स्वर्ण पथ है एक तरह से। तो प्रेरणा सीखने के लिए सर्वश्रेष्ठ है, किसने कहा? स्किनर ने। और अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार कहा है, यानी अधिगम का आधार शब्द ढूंढे तो सोरेनसन लगाना और सर्वश्रेष्ठ शब्द लगा दिया जाए तो स्किनर लगाना है। दोनों परिभाषा साथ साथ है। अभिप्रेरणा का आधार, ठीक है, अभिप्रेरणा को आधार कहा है सीखने का किसने? सोरेनसन ने। और अभिप्रेरणा को सीखने के लिए सबसे अच्छा साधन किसने बताया है? स्किनर ने। कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत, कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत प्रतिक्रिया में मुख्य कारक निम्न में से कौन सा होता है? आकृतिकरण, पुनर्बलन, बहिर्गमन या स्वतः आपूर्ति। जब हम कार्यात्मक प्रतिबद्धता होती है, वहां पर सिद्धांत होता है, तो उसमें पुनर्बलन दिया जाता है, तो इसका सही उत्तर है पुनर्बलन। अगला, समस्या के समय व्यक्ति में चिंतन का जन्म होता है और क्योंकि समस्या के समय उसे लक्ष्य का रास्ता नजर नहीं आता, तो ये रॉस का कथन है, सॉरी ये हम्प्रे का कथन है, ये रॉस का नहीं है, हम्प्रे इसमें सही उत्तर होगा। ठीक है, हम्प्रे राइट है 26 में। अगला प्रश्न है 27, चिंतन मानसिक गत्यात्मक क्रिया है, बहुत आसान सी परिभाषा है, रॉस की परिभाषा है। संकुचित कूप मंडूप चिंतन कौन सा होता है? जो मूर्त चिंतन होता है वो कूप मंडूप कहलाता है, मूर्त को ही हम अभिसारी चिंतन कहते हैं। और अंतिम प्रश्न है, व्यापक मौलिक चिंतन कौन सा होता है? जो व्यापक है, मौलिक है, वो अमूर्त चिंतन कहलाता है, तो इसका आंसर आंसर बी होगा। चलिए अब मैं एक बार सबमिट करता हूं और देखता हूं कितने प्रश्न हल हुए हैं और कितने हमारे सही हैं। सबमिट का बटन किया हमने। चलिए देखिए, आप सभी लोग देख सकते हैं जो हमारा रिजल्ट रहा है, इसमें दो प्रश्न हमने खुद ने ही गलत लगाए हैं, यानी 29 में से 27 सही हुए हैं। अब देखते हैं वो दो कौन से इनकरेक्ट हैं, जो कि मेरे पास रिपोर्ट आ चुकी है फाइनल, यानी हमने भी दो प्रश्न गलत किए हैं। अब कौन से गलत किए हैं वो देख लेंगे, ठीक है। अभी तो नहीं देख सकते क्योंकि क्विज कंप्लीट हो चुकी है। चलिए, you have already answered this quiz. चलिए, तो जो प्रश्न दो हैं गलत वो मैं आपको कल बताता हूं, कल की वीडियो में हम बात करेंगे लाइव आकर के। धन्यवाद सभी का।